Hello everyone, welcome to our classes. आज हम पढ़ेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग के बारे में जिसका नाम है बेंजोकेन। आप जानते हैं बेंजोकेन एक लोकल एनेस्थेटिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है मेडिसिनल केमिस्ट्री की। इसका IUPAC name और इसकी सिंथेसिस मेथड्स को आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं IUPAC name पर बेंजीन के, बेंजोकेन के। बेंजोकेन में आप देख सकते हैं यहाँ पर CH3 और इस पोजीशन पर CH2 है। आप देख सकते हैं कि ये एक एस्टर फंक्शनैलिटी है। तो एस्टर फंक्शनैलिटी होने के कारण इसका नाम कुछ इस तरीके से आएगा कि इसका नाम बनता है इथाइल फोर अमाइनो बेंजोएट। कैसे? वो ऐसे कि आप जानते हैं कि किसी एस्टर का नाम दिया जाता है R C O O R dash. सबसे पहले इसका नाम आता है जिसको हम कहते हैं एल्काइल, और फिर इस हिस्से का नाम आता है जिसको हम कहते हैं एल्केनोएट। तो हम देख रहे हैं कि ओ आर डैश वाला पोर्शन ये है और यहाँ पर इथाइल है, तो इसीलिए सबसे पहले नाम आया इथाइल। फिर फोर्थ पोजीशन पर अमाइनो है और बाकी का जो ये हिस्सा है वो बेंजोइक एसिड का हिस्सा है, तो इसीलिए इथाइल फोर अमाइनो बेंजोएट का नाम इसको दिया गया है। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल IUPAC name इसका पड़ता है। अब हम चलते हैं इसके सिंथेटिक मेथड पे। यहाँ पर आज मैं दो मेथड डिस्कस करूंगा। सबसे पहला मेथड है जो स्टार्ट करते हैं हम, वो है टोलुइन से। बहुत ही बेसिक रिएक्शन है, आप लोगों ने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में ये रिएक्शंस पढ़ी हैं। सबसे पहले हम टोलुइन को लेंगे और इसका H N O three H two S O four के साथ रिएक्शन कराएंगे। जैसा कि आप जानते हो ये नाइट्रेशन की प्रोसेस है। नाइट्रेशन की प्रोसेस होने पर एन ओ टू जो है वो पैरा पोजीशन पर आकर के जुड़ जाता है। वो इसलिए क्योंकि सी एच थ्री जो है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, इस वजह से एन ओ टू पैरा पोजीशन पे यानी कि फोर्थ पोजीशन पे आके अटैच हो गया। इसके बाद हम लेंगे K M N O four in presence of K O H, इसके साथ हम हीट करते हैं। ये भी आप लोगों ने रिएक्शन पढ़ी है। इस रिएक्शन में क्या होता है कि ये जो सी एच थ्री ग्रुप है, एल्काइल ग्रुप है, वो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप यानी कि सी ओ ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से हमने सी एच थ्री को सी ओ एच में कन्वर्ट कर दिया। अब नेक्स्ट रिएक्शन में हम क्या करेंगे कि C H C O O H को हम C O C two H five में चेंज करेंगे। ये प्रोसेस जो होती है इसको हम कहते हैं एस्टेरिफिकेशन, यानी कि एस्टर बनना की प्रोसेस है ये। तो इसमें क्या होगा, एस्टेरिफिकेशन करने के लिए हम इसकी रिएक्शन कराएंगे C two H five O H से। तो जब हम C two H five O H से रिएक्शन कराएंगे तो C two H five O H का एच और सी ओ ओ एच का ओ एच जो है वो निकल जाएगा और हमको यहाँ पर C O O C two H five बन जाएगा। एक बार और देख लेते हैं कैसे होगा। से ये है C O O H, C double bond O, single bond O, single bond H है, और यहाँ पर है C two H five O H ऐसे। तो अल्कोहल का H और कार्बोक्सिलिक एसिड का OH यहाँ से आउट हो जाता है।
और यहाँ से H2O जो है वो निकल जाता है और फिर बनेगा C double bond O single bond O single bond C two H five और इस तरीके से जो है C O O C two H five यानी कि एस्टर ग्रुप यहाँ स्टैब्लिश हो जाता है। अब जो नेक्स्ट काम है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नेक्स्ट काम है वो यहाँ पर हम इस NO2 group को हम यहाँ पर चेंज करेंगे NH2 group में, ठीक है। तो N H, NO2 group को जो NH2 group में चेंज करना होता है इसको हम कहते हैं रिडक्शन की प्रोसेस। सबसे बेस्ट रिएजेंट इसके लिए होता है SNHCl। In fact आप इसको याद ही कर लें कि कभी भी NO2 को NH2 में चेंज करना है तो SNHCl का यूज करेंगे और ये एक रिडक्शन की प्रोसेस है। तो इस तरीके से हमने जो है रिड्यूस करके NH2 में चेंज कर दिया और हमारा फाइनली हमको बेंजोकेन जो है वो मिल गया। तो ये पहला मेथड है बेंजोकेन की सिंथेसिस का। आइए दूसरा मेथड देख लेते हैं। दूसरा मेथड बड़ा ही सिंपल है, आपको लेना है P A B A, PABA, para amino, para पर अमाइनो है और बेंजोइक एसिड है। तो पैरा अमाइनो बेंजोइक एसिड जो है हमने लेना है पाबा। यहाँ पर अब सीधे सीधे जो है हम इस सी ओ एच ग्रुप का एस्टेरिफिकेशन कर देंगे in presence of C two H five O H and a little amount of H two S O four which acts as a source of H plus catalytic तौर पे। तो यहाँ पर सी ओ एच के साथ जो है रिएक्शन करके ये बेंजोकेन को बनाता है, C O O C two H five के हिस्से को कंप्लीट करता है। तो इस तरीके से हमको यहाँ पर बेंजोकेन मिल जाएगा। तो आपके पास दो प्रोसेस हैं, आप किसी भी प्रोसेस से बेंजोकेन को बना सकते हैं। तो I hope आपको बेंजोकेन, उसका IUPAC name सब समझ में आ गया होगा। So please do like, share, subscribe and thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।